वीडियो को लाइक करते ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। स्मार्टफोन खरीदने के लिए व्यू प्रोडक्ट्स क्लिक कीजिए। nokia किस स्ट्रेटेजी मार्केट के अंदर अपना रहा है ये तो पता नहीं, पर इन्होंने nokia को सबसे बड़ा ब्रांड समझ के रखा होगा, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस के ऊपर कम फ्यूचर वाले स्मार्टफोन लॉन्च करते ही जा रहे। खैर वो मार्केट के अंदर बिके या ना बिके, इन लोगों की तो एक ही दिमाग रहती है कि कैसे भी करके nokia की ब्रांड बड़ा कर दे। खैर ऐसे मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को लेकर आप आगे चलोगे तो शायद मुश्किल हो सकता है। इन लोगों की फेलियर या सक्सेस के बारे में बात ना करते हुए nokia X100 की successor smartphone Nokia X200 ultra smartphone एक मॉन्स्टर Features के साथ मार्केट के अंदर आने वाला एक प्रीमियम एडिशन फ्लैगशिप स्मार्टफोन ये होने वाला है और साथ में गॉर्जियस डिस्प्ले के साथ ये स्मार्टफोन आने वाला है। अल्ट्रा थिन बेजल्स आपको ये स्मार्टफोन के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कैमरा क्वालिटी में जो इंप्रूवमेंट्स ये स्मार्टफोन के अंदर होगा शायद ही किसी स्मार्टफोन के अंदर आप अब तक एक्सपेक्ट किए होंगे। मेन कैमरा क्वालिटी की अगर बात करें, flagship camera sensor Sony IMX की एक नया सेंसर ये स्मार्टफोन के अंदर यूज किया जाएगा जो प्राइमरली 200 मेगापिक्सल्स कैमरा क्वालिटी तक आपको इमेजेस ला कर दे सकता है, यानी कि प्राइमरी कैमरा 200 मेगापिक्सल्स का तो होगा ही और साथ में 50 प्लस 50 मेगापिक्सल्स की बाकी दो कैमरास भी इस स्मार्टफोन के अंदर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसकी प्रीमियम लुक की डिजाइन आप शायद स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे। इस डिजाइन के बारे में आपकी क्या राय होने वाला है चैट सेक्शन में बता सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को बिना कीमती समय को बर्बाद करते हुए डायरेक्ट इस स्मार्टफोन की स्क्रीन से बात करेंगे। 6.9 इंचेस की full HD plus super AMOLED display ये स्मार्टफोन की सबसे खास बात होगा और फुल एच डी प्लस इस स्मार्टफोन की रेजोल्यूशन होने वाली है। AMOLED display तो होगा ही और साथ में ही ये स्मार्टफोन 5G variant का तो होगा ही, क्योंकि अब तो 5G भी चल रहा है ट्रेंडिंग। शायद आने वाले साल एंडिंग तक हमको सिक्स जी भी मार्केट के अंदर देखने के लिए मिल सकता है। खैर सिक्स जी तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि अभी तक यहाँ पर फाइव जी भी अवेलेबल नहीं है। साथ ही में इस स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरा की अगर बात करें तो 22 मेगापिक्सल्स की सेल्फी स्नैप पर ये स्मार्टफोन के अंदर होने वाली है। यहाँ पर ये स्मार्टफोन काफी ज्यादा वाइडर देखने के लिए मिलेगा, इसलिए स्मार्टफोन के अंदर 7000 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यूजुअली कीपैड तो ये स्मार्टफोन के अंदर दी जाएगी, जो काफी सारे लोग अभी भी इस्तेमाल करते होंगे जो कीपैड वाले स्मार्टफोन्स, तो उनके लिए तो भाई ये स्मार्टफोन जबरदस्त मजा दे ही देगा। क्या आप भी कभी कभार कीपैड वाले स्मार्टफोन यूज किए हो या फिर नहीं, चैट सेक्शन में बता सकते हो। इसको चार्ज करने के लिए 67 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी जाएगी। खैर इतना सबको तो स्मार्टफोन के अंदर जबरदस्त Features दिया जा रहा है और साथ में ही six G B RAM, eight G B RAM दो वेरिएंट के साथ ये स्मार्टफोन मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। One twenty eight G B, one twenty eight G B internal storage के साथ आएगा और साथ में एक्सपांड करने की भी सुविधा दी जा सकती है। अलग से माइक्रो एसडी कार्ड लगाकर अप टू 512 जीबी तक। यूएसबी टाइप सी पोर्ट जो भी सेंसर होनी चाहिए स्मार्टफोन के अंदर दी जाएगी।
तो खैर दोस्तों, फिलहाल के लिए स्मार्टफोन के बारे में इतना ही था। जैसे इसके बारे में ज़्यादा कुछ लीक्स और रूमर्स निकलकर सामने आता है तुरंत आप लोगों को इंटीमेट कर दिया जाएगा। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स से दिखाने के लिए शेयर कीजिए और मैं मिलता हूँ आपको और एक वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।